one piece के वर्ल्ड में ना बहुत सारे विलन्स हैं और ऐसे ऐसे विलन्स हैं, क्या ही बोलूं। एक स्मार्टेस्ट विलन है तो वही दूसरा अब तक का स्ट्रॉन्गेस्ट विलन है, और एक तो यार कमीनापंती में तो पूरा पीएचडी कर रखा है। लेकिन फिर निकल के आता है एक ऐसा विलन जो खुद को गॉड समझता है। तो हाँ यार, आज अपन लोग बात करेंगे one piece के गॉड ऑफ थंडर एनरू की। अब देखो यार, इसको भी थोड़ा गॉड कॉम्प्लेक्स टाइप का है, प्लस ये स्काइपिया में राज कर रहा था, अच्छा खासा गॉड बन के जी रहा था। लेकिन फिर स्काइपिया आर्क में जब लूफी गया, फिर लूफी ने इसका क्या किया, इसका गॉड का बत्ती बना करके उसको चांद में भेज दिया, मतलब उसको हराया, फिर वो चांद में भाग गया। अब देखो, जो लोग सिर्फ एनिमे को फॉलो करते हैं उनको एनरू के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं होगा, बस इतना पता होगा कि वो चांद पे भाग गया। लेकिन जो लोग मांगा फॉलो करते हैं तो एनरू को लेकर के भी एक कवर स्टोरी है। अब उस कवर स्टोरी के हिसाब से यार चांद में स्पेस पायरेट है। हाँ भाई सच बता रहा हूँ, चांद में स्पेस पायरेट है। एनरू ने चांद में भी जाके कुछ ना कुछ झंडे गाड़े हैं। बट अब सवाल ये उठता है कि आगे क्या, क्या एनरू one piece के वर्ल्ड में दोबारा से रिटर्न करेगा? यहाँ पर कुछ लोग बोलेंगे भाई वो तो one piece के वर्ल्ड का ही हिस्सा है। देखो यार, one piece का जो वर्ल्ड है वो तो वहां से बाहर निकल चुका है ना, वो तो मून में जाके रहा है, तो वो वर्ल्ड से बाहर है। हाँ ये कह सकते हो one piece के यूनिवर्स में है। हाँ तो जैसे कि मैं कह रहा था, क्या एनरू अब रिटर्न करेगा, और अगर करेगा तो कब करेगा, इस बारे में मैं आज बात करूंगा और थोड़ा प्रेडिक्शन बाजी होगा। तो देखो यार, सबसे पहले क्या एनरू स्ट्रांग है? तो हाँ यार वो स्ट्रांग है, बस किस्मत इसका खराब है कि ये अगर बिजली है तो लूफी रबड़ है, और उसी वजह से बिजली काम नहीं करता और लूफी इसको कूट देता है। वरना फिर तो यार ऐसे ह्यूमंस की तो यार बहुत गंदी तरह से बजा सकता है, जिस लेवल का ये बिजली दौड़ाता है क्या ही कहूं। वो बात अलग है कि तीन लाख वोल्ट खाने के बाद भी सांजी जिंदा बच गया था। पर क्या अब एनरू और स्ट्रांग हुआ होगा? देखो यार, जब वो चांद पे गया था तो वहां पर चांद में भी उसको टेक्नोलॉजी देखने को मिला था, तो हो सकता है चांद में जाकर के एनरू और ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी सीख गया होगा, प्लस वो अपने शिप को लेकर के गया था, तो हो सकता है शिप में और भी कुछ चीजें मॉडिफाई किया होगा। और एनरू उन कैरेक्टर्स में से है जो आसमान से आएगा। अब इससे पहले भी एक कैरेक्टर है जो आसमान में भाग चुका है, वो है Shiki The Golden lion. और Shiki The Golden lion कितना स्ट्रांग है मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है, और इसको लेकर के भी मैंने वीडियो बना रखा है, तुम लोग जा करके देख सकते हो कि सिकी कब वापस आ सकता है। तुमको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। पर जब रहा बात एनरू का, तो एनरू अपने बिजली वाले डेविल फ्रूट पावर की वजह से तो स्ट्रांग है, लेकिन क्या वो फ्यूचर में हाकी यूज करता हुआ दिख सकता है? देखो एनरू को ना हाकी की जरूरत पड़ती नहीं है, क्योंकि वो जिस हिसाब से अपने डेविल फ्रूट को यूज करता है, जिसके ऊपर पड़ा वो स्वाहा, खत्म भाई, जिस लेवल का वो थंडरबोल्ट मारता है। पर लूफी इसको ऐसे ही बिना हाकी के भी पंच कर सकता है क्योंकि वो रबड़ है। पर जो मेन मुद्दा है, एनरू रिटर्न कब कर सकता है? अगर मैं एनरू होता, मैं रिटर्न कब करता? अगर मेरे पास हथियार भी आ जाता, मैं अपना शिप को भी पूरा बढ़िया से बना चुका होता, मैं पावरफुल हो चुका रहता, फिर भी अगर मैं रिटर्न करता तो कब करता? सबसे पहले देखो, अगर एनरू रिटर्न करेगा तो उसका सबसे पहला टारगेट होगा लूफी, क्योंकि लूफी ही वो बंदा है जिसने उसका टेरिटरी का सत्यानाश कर दिया था, उससे उसकी गद्दी छीन ली थी। तो अगर मेरे को उससे बदला लेना होता तो मैं क्या करता, पहले सामने वाले को ऊपर चढ़ने दो फिर उसको काटो। तो यहाँ पर हो सकता है कि लूफी जब पायरेट किंग बन जाएगा तो फिर वो हमला कर दे। यहाँ पर कुछ लोग बोलेंगे भाई क्या ऐसा हो सकता है? देखो ऐसा हो भी सकता है, क्योंकि लूफी अभी के टाइम पे योंको है और उसने वानो को अपने अंडर लिया है, मतलब वानो को वो प्रोटेक्ट देगा। उसने मोमोनोस्के को अपना फ्लैग दिया है ताकि अगर कोई हमला करता है वो फ्लैग देख के भाग जाए, और अगर हमला कर दिया तो समझ लेना कि वो योंको से फाइट करना चाहता है। और अब लूफी धीरे धीरे और भी आइलैंड्स में जाएगा। अब हाँ, अभी के टाइम पे जो आर्क आएंगे, जो नेक्स्ट आइलैंड्स हमें दिखाए जाएंगे, वो ज़्यादा बड़े नहीं होंगे। जैसे वानो आर्क था, 20-20 चैप्टर के हो सकते हैं, 20 से 25 चैप्टर के अंदर 2-3 आइलैंड्स हमें दिखाए जा सकते हैं, और उससे बड़ा तो नहीं होना चाहिए। और वैसे करके वहाँ का प्रॉब्लम को अब सॉल्व करना लूफी के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, क्योंकि वो अब एक योंको है। तो छोटे मोटे पायरेट अगर वहाँ कब्जा कर भी लेंगे ना तो लूफी का नाम सुन के ही भाग जाएंगे। तो जब लूफी अपना टेरिटरी बड़ा कर लेगा तो उसके बाद हो सकता है कि एनरू हमला कर दे और आके पहले लूफी से ही भिड़े। साथ ही साथ अगर मैं एनरू होता और सबसे पहले अगर मुझे किसी आइलैंड पे जाना होता तो मैं जाता रेजिन आइलैंड पे। अब रेजिन आइलैंड में क्यों? क्योंकि देखो रेजिन आइलैंड one piece के वर्ल्ड में एक ऐसा आइलैंड है जहां पर हर वक्त बिजली गिरता रहता है, और वो वाला जगह पे एनरू ठीक लूफी को टक्कर दे के फाइट कर सकता है। प्लस वो उन आइलैंड्स में से है जहां पर लूफी अभी तक गया नहीं है, और लूफी हो सकता है फ्यूचर में जा सकता है। मतलब ऐसा कर सकता है एनरू की आए आकर के एक दो आइलैंड पे हमला कर दे जो कि लूफी के टेरिटरी के अंदर आता हो। अब लूफी उस वक्त हो सकता है पायरेट किंग बन चुका होगा या फिर नहीं भी बनता है, ये देखने वाला बात है। लेकिन मेरे हिसाब से लूफी जब लाफ टेल से रिटर्न कर रहा होगा उसी वक्त एनरू को आना चाहिए, और लूफी तो उधर उस आइलैंड में बिजी होगा, तब तक आकर के एक दो लूफी की टेरिटरी को उड़ा दे और फिर जा करके रेजिन आइलैंड में जाकर बैठ जाए और लूफी को चैलेंज करके बुलाए। और यहाँ पर हो सकता है जो पायरेट किंग वर्सेस एनरू का हमें फाइट देखने को मिले। साथ ही साथ यहाँ कुछ लोग मुझे बोल सकते हैं कि ऐसा भी तो हो सकता है कि एनरू रिटर्न ना ही करे। डोंट वरी, इसका भी जवाब मेरे पास है। ओडा ने इसको लेकर के भी फॉरशैडोइंग दिया है। one piece का मांगा चैप्टर 1019 खोलना, उसका जो कवर पेज है उसके बाद वाला पेज, सेकंड नंबर वाला पेज, वहां पर तुम देख सकते हो बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, इतने सारे कैरेक्टर्स हैं। और ये वानो आर्क का मांगा चैप्टर है। और यहाँ पर अगर हम जूम करें तो यहाँ पर बीस्ट पायरेट भी है, बिग मॉम भी है, वानो के लोग भी हैं, प्लस यहाँ पर एनरू भी है, ये देख सकते हो। और एनरू अभी तक आया नहीं है, लेकिन एनरू को दिखा दिया है। तो क्या यहाँ पर ओडा हमें इशारा कर रहा है कि नेक्स्ट हमला वानो पे एनरू के तरफ से होगा? हो भी सकता है, क्योंकि देखो लूफी जब आगे निकल जाएगा ना तो उस वक्त हो सकता है एनरू आके वानो पे हमला कर दे, और फिर लूफी जब one piece के राज को जान जाएगा उसके बाद वो दोबारा प्लूटॉन लेने के लिए जाएगा, तो उस वक्त उसको पता चलेगा कि यहाँ पे तो ऑलरेडी किसी ने हमला कर दिया है, वो है एनरू। और फिर एनरू हो सकता है हमला करने के बाद वो जाए रेजिन आइलैंड में, लूफी को चैलेंज करे वहां पर। और मैं सच बता रहा हूं, मैं अगर फाइट देखना चाहूंगा ना एनरू का और लूफी का, तो मैं रेजिन आइलैंड पे ही देखना चाहूंगा, क्योंकि अगर वानो कुनी में फाइट होगा ना तो बहुत सारे लोग मारे जाएंगे बेमतलब का, क्योंकि एनरू का डेविल फ्रूट यार बिजली वाला है और लूफी ही उसकी बिजली को झेल सकता है, उसके अलावा कोई और झेल नहीं सकता। साथ ही साथ एनरू उन बंदों में से है जो लूफी से घंटा डरता नहीं है, लूफी भले पायरेट किंग बन जाए। खैर चलो देखते हैं तुम सबका क्या मानना है, कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। वीडियो पसंद आया लाइक मारो यार, चैनल पे नए आए हो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, और हाँ वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。